हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। Ram Ji Ki Pathshala में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज आपकी एग्ज़ाम सिटी भी आ गई और बहुत बड़ी बात है, ज़्यादातर बच्चों को अपनी होम सिटी ही मिल गई है, बहुत बढ़िया बात है। ठीक है, अब काफ़ी सारे लोग इसके बारे में कुछ और भी बातें कर रहे हैं, पर और बातों से सबसे बढ़िया है कि जब होम सिटी मिलती है तो कॉन्फिडेंस डबल हो जाता है। फालतू झंझट नहीं होती है, एक दिन पहले जा कर के कहीं पढ़ो, आप सीधे पहुंचो एग्जाम सेंटर, पेपर दे करके आप आ जाओ। ये बहुत अच्छा डिसीजन है मेरे हिसाब से भर्ती बोर्ड का। <clears throat> तो कुल मिलाकर अंतिम सात दिन निर्णायक होने वाले हैं। किस तरह से आप इन सात दिनों को जिएंगे वो डिसाइड करेगा कि आपका सिलेक्शन होगा कि नहीं। ठीक है, मैं पूरा गाइडेंस की कल दो तीन वीडियो डालूंगा, उनको आप ज़रूर देखना छोटी छोटी। पर फिलहाल आज हम चौथा सेट कर रहे हैं आपके हिंदी के चार चार सौ इंपॉर्टेंट प्रश्न का, और सारे के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आज आपके हैं। ठीक है, तो बिना देरी किए कोशिश करता हूँ आज दस मिनट में सारे के सारे क्वेश्चन हम लोग फटाफट कर लें। आप लोग देखना कि चालीस में से आपके कितने क्वेश्चन आपके सही हो रहे हैं। बिना देरी किए हम शुरू करते हैं। टेस्ट सीरीज लेना चाहो तो अभी भी सात दिन बचे हैं, कुछ करना चाहो तो आप कर सकते हैं। फोर्टी नाइन रुपीज़ में टेस्ट सीरीज Ram Ji Ki Pathshala पर अवेलेबल है। ठीक है, पहला क्वेश्चन धड़ाधड़ अंदाज में है ना। अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लो और वीडियो को लाइक कर दो। पहला, निम्नलिखित में से कौन सी महाप्राण ध्वनि है? महाप्राण ध्वनि कौन सी होती है भाई, थोड़ा सा समझने का बात है। महाप्राण ध्वनि का मतलब क्या होती है? महा मतलब ज़्यादा, प्राण मतलब वायु है ना, प्राण वायु है ना, जिसे बोलने में ज़्यादा दम लगे। सीधी सीधी बात है, जिन्हें बोलने में ज़्यादा दम लगे है ना, जिनके उच्चारण में ज़्यादा प्राणवायु खर्च करनी पड़े वो हैं। और महाप्राण के बारे में चौबीस नंबर याद रखना चाहिए। प्रत्येक वर्ग का दूसरा है ना, दूसरा, और प्रत्येक वर्ग का चौथा है ना, प्रत्येक वर्ग का दूसरा चौथा आपका क्या होता है, महाप्राण ध्वनि होती है। तो क आपका पहला है, ग आपका तीसरा है, ठीक है, क वर्ग का ख आपका दूसरा है, ब कौन सा है ना, ब आप कहाँ देखेंगे आप ब का, तो ब को आपको समझना पड़ेगा है ना। क ख ग घ अंग ट ठ ड ढ न त थ द ध न प फ ब, प फ ब, प फ ब है ना, ये तीसरा है प वर्ग का। तो अभी हमको देखना है क्या महाप्राण ध्वनि कौन सी होती है, दो होती है, तो उत्तर हमारा सी हो जाएगा। अगला प्रश्न, पलंग शब्द का तत्सम क्या है? तो पलंग, पलंग शब्द जो है ये आपका तद्भव शब्द है और इसका जो तत्सम होता है वह पर्यंक होता है। क्या होता है मेरे भाई? पर्यंक, पर्यंक आपका होता है। अगला, बिडौला, ये बिडौला नहीं है, बिडोजा है। क्या है? मैं इसको काट करके सही कर देता हूँ। ये है बिडौजा है ना। बिडौजा किसका पर्यायवाची है? पूरे के पूरे क्वेश्चन की बैंड लगा रखी है टाइपिस्ट ने, है ना। किसका पर्यायवाची है? तो बिडौजा इंद्र को कहते हैं, है ना। और इंद्र का एक नाम और भी है, मघवा, ये आपको ध्यान रखना है। दो नाम थोड़े से क्लिष्ट हैं, बाकी तो आप सब जानते ही हैं। तो मघवा बिडौजा किसके नाम है? इंद्र के नाम है। उत्तर सी सही हो जाएगा। अगला है पाश्चात्य, इंग्लिश में इसको बोलते हैं वेस्टर्न। तो पाश्चात्य शब्द का विलोम क्या होगा? तो पौरस्त्य होगा, पौरस्त्य है ना। पूर्व से संबंधित जो होता है उसको पौरस्य, पौरस्य कहते हैं। क्या कहते हैं? पौरस्य, है ना, पौरस्य और पाश्चात्य। अगला, कटक का एक अर्थ नहीं है, तो कटक जो होता है ये आपका सेना, सेना कोई चमू कहते हैं, समूह, है ना, दल कह देते हैं, समूह कह देते हैं, ये सब नाम आपके किसके आते हैं? कटक के आते हैं। तो शिविर भी होता है, समूह भी होता है, सेना भी होता है, कीट नहीं होता, तो कीट हमारा आंसर हो जाएगा। जिसका उपचार ना हो सके, है ना, जो ऐसी बीमारी हो जाती है उसको क्या कहते हैं? उसको ला इलाज कहते हैं। क्या कहते हैं? ला इलाज। और ला इलाज के लिए हिंदी में शब्द है वो असाध्य रोग है। कैसा? कि भाई ला, ला, ला इलाज बीमारी यानी असाध्य रोग हो गया है। अगला, समरूपी भिन्नार्थक, यानी कि एक जैसे सुनने में लगते हैं परंतु अर्थ में भिन्न होते हैं। पर्यंत होता है ना कि भाई रात्रि पर्यंत, मतलब रात तक, पर्यंत का मतलब होता है तक और पर्यंत का मतलब होता है आपका पलंग, ठीक है, तो तक और पलंग ये आपका हो जाएगा इसका अर्थ। सही वाक्य आपको छांटना है, वाक्य शुद्धि है। साहित्य और जीवन का घोर संबंध है, घोर संबंध नहीं होता, ठीक है। साहित्य और जीवन का अभिन्न क्या होता है? अभिन्न संबंध होता है, बी आपका सही हो जाएगा। साहित्य और जीवन का घनिष्ठ संबंध है, नहीं। और साहित्य और जीवन का अति निकट का संबंध है, नहीं। अभिन्न अंग है, अभिन्न संबंध है, ये आपको ध्यान रखना चाहिए, ठीक है। अभिन्न भी आप कह सकते हैं, ठीक है, या आप घनिष्ठ भी कह सकते हैं। वैसे अगर दोनों में आप देखें तो साहित्य और जीवन का घनिष्ठ संबंध है, मेरे हिसाब से इसमें ये उत्तर सही होना चाहिए, सी, है ना, ये इसमें ज़्यादा बेहतर है। बेहतर दो, दोनों ऑप्शन सही हैं, बी और सी, परंतु ज़्यादा बेहतर साहित्य और जीवन का घनिष्ठ संबंध है, ये आपको ध्यान रखना चाहिए। अगला, आयुष्मान का स्त्रीलिंग क्या है? तो जहां पर भी अंत में मान आता हो और वो पुल्लिंग शब्द हो और उसको आपको किसमें कन्वर्ट करना है, स्त्रीलिंग में, तो उस मान की जगह आप मति लगा दीजिए। क्या लगा दीजिए? मति। तो आयुष्मान होगा तो आयुष्मती आपका उत्तर हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न, मोहन से सोहन पढ़ने में तेज है, तो यहाँ पर पूछ रहा है वाक्य में किस कारक का प्रयोग है। तो से का प्रयोग कहाँ पे होता है? एक तो करण कारक में होता है, एक आपके अपादान कारक में होता है, ठीक है। करण कारक में से का प्रयोग साधन के रूप में होता है, जबकि अपादान कारक में से का प्रयोग एक तो अलगाव की सेंस में होता है, अलग होने की, या एक तुलना की सेंस में होता है। किसमें? तुलना, कंपैरिजन की सेंस में होता है। तो मोहन से सोहन पढ़ने में तेज है, तुलना है तो तुलना में अपादान कारक हो जाएगा। अगला, सर्वनाम के कितने भेद होते हैं? तो सर्वनाम के आपके छह भेद माने गए हैं। कौन कौन से? आपका पुरुषवाचक है ना, वाचक नहीं लिखूंगा, ठीक है। दूसरा आपका अनिश्चयवाचक है ना, अनिश्चयवाचक। तीसरा आपका निश्चयवाचक, निश्चयवाचक को संकेतवाचक भी कहते हैं। क्या कहते हैं? संकेतवाचक सर्वनाम भी कहते हैं, ध्यान रखना है। चौथा आपका प्रश्नवाचक, पांचवा आपका संबंधवाचक और छठा आपका निजवाचक है ना। ये छह होते हैं, ऐसे ध्यान रखना है। अगला, मीठा अमरूद में मीठा विशेषण किस कोटि का है? तो अमरूद क्या है? अमरूद है यहाँ पर विशेष्य है ना, और मीठा है विशेषण। और जब किसी वस्तु के गुण, धर्म, स्वभाव, दिशा, दशा इत्यादि के बारे में बात की जाती है तो वहां पर आपका गुणवाचक विशेषण होता है। मीठा गुणवाचक विशेषण का अर्थ है, ठीक है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से पूर्णकालिक क्रिया। तो पूर्णकालिक क्रिया सबसे पहले आपको समझनी चाहिए। पूर्णकालिक क्रिया वह क्रिया होती है जब कर्ता एक क्रिया पूरी करके, जब कर्ता एक क्रिया पूरी करता है और पूरी करते ही तुरंत क्या करता है, दूसरी में लग जाता है। क्या होता है, दूसरी में लग जाता है। ये बात ध्यान रखनी है। पूर्णकालिक क्रिया क्या होती है, जब कर्ता एक क्रिया पूरी करके तुरंत दूसरी में लग जाता है। तो पिताजी स्नान करके पूजा गए, यानी कि पिताजी ने स्नान किया पहली क्रिया और तुरंत वो पूजा में चले गए, इसलिए यही आपका पूर्णकालिक क्रिया का उदाहरण है। जल जीवन के लिए आवश्यक है नहीं, प्रकार और कुछ नहीं है इसमें से। अगला, काल के कितने प्रकार होते हैं? बहुत सरल है, काल के तीन प्रकार होते हैं, भूत, भविष्य, वर्तमान। ये काफ़ी सिंपल क्वेश्चन है, बट एक जगह आया था इसलिए मैंने बता दिया। एक आपके वाच्य जो होते हैं, वाच्य के तीन प्रकार होते हैं आपका। एक तो एक तो होता है आपका कर्तृवाच्य, कर है ना, कर्तृ भी बोलते हैं लोग, कर कर्तृवाच्य होता है, ठीक है, कर्तृवाच्य होता है। एक आपका कर्मवाच्य होता है और तीसरा आपका भाववाच्य होता है। कौन सा मेरे भाई? भाववाच्य आपका होता है। तो वाच्य का मतलब क्या है? वाच्य का शाब्दिक अर्थ क्या है? बोलने का विषय। वाच्य का मतलब क्या होता है? बोलने का विषय। अव्यय क्या होता है? अव्यय को अविकारी शब्द भी कहते हैं। क्या कहते हैं? अविकारी शब्द, जिसके रूप में कोई परिवर्तन नहीं होता। इसका शाब्दिक अर्थ क्या होता है? तो जो जिसका व्यय ना किया जा सके, है ना, जिसका व्यय ना हो, है ना, जिसका व्यय हो जो अमूल्य हो, तो ये नहीं, ये नहीं, है ना, तो जो व्यय ना किया जा सके ये भी नहीं है, जिसका व्यय ना हो उसको अव्यय कहते हैं, ठीक है। अगला मोस्ट इंपोर्टेंट, संन्यास में कौन सा उपसर्ग है? लोग समझते हैं कि ये बिंदी ही यहाँ ना का काम कर रही है, पर नहीं, ये संन्यास है। क्या है? संन्यास। ये वर्तनी में भी आ जाता है, तो ये न्यास तो अलग हो गया, इसमें सम उपसर्ग है। कौन सा? सम उपसर्ग। ये जो बिंदी होती है ना, अगर आप इसको अलग से लेके आए तो अधिकतर उसमें ज़्यादातर इसका रूल है संस्कृत में भी, ये मकार के रूप में आती है और कैसा? शुद्ध मकार के रूप में आती है, ये आपको ध्यान रखना चाहिए। तो सम है ना, ये हलंत आपको जरूर ध्यान रखना है, ये डी हो जाएगा। अगला, आर प्रत्यय का प्रयोग नहीं हुआ है, है ना, आर प्रत्यय का प्रयोग नहीं हुआ, तो कहार, लुहार, सुनहार तीनों में आ रहा है, परंतु यहाँ पर पालन हार आ रहा है ना कि आर, तो यही हमारा डी ऑप्शन हो जाएगा। अगला, महर्षि में कौन सी संधि है? तो महाजमा ऋषि, महाजमा ऋषि। तो यदि आ के बाद क्या आता है? आ के बाद आपका री आता है तो अर हो जाता है। आ के बाद आपका री आता है तो ए ओ अर है ना, ए ओ अर किसमें होता है? ए ओ अर आपके गुण संधि में होता है, तो यहाँ पर हमारा गुण संधि हो जाएगा महर्षि। अन्वेषण मैंने बताया था, जब भी कौन पूछ रहा संधि विच्छेद, तो जहां पर मैंने आपको बताया था क्या, जहां पर भी संधि के जगह आधा आधा वर्ण हो, क्या हो, संधि के स्थान पर आधा वर्ण हो, तो यण लगा देना है और इसका जो संधि विच्छेद हो जाएगा अनुधनवेषण, है ना। ऊ के बाद यहाँ पर भिन्न स्वर आ रहा है तो ऊ यहाँ पर व में कन्वर्ट हो जाएगा, तो अनुधन एषण, है ना, सॉरी वेषण बोल रहा हूँ, माफ़ी चाहता हूँ, माफ़ी चाहता हूँ, अनुधन एषण, दिमाग पता नहीं कहाँ जा रहा है, है ना। इसके बाद अनु के ऊ के बाद ए भिन्न स्वर आ रहा है तो व में कन्वर्ट हो जाएगा, अनुधन एषण आपका शब्द हो जाएगा, ठीक, ध्यान रखेंगे आप लोग।
ठीक, अगला प्रश्न, अगला प्रश्न है लोकप्रिय में कौन सा समास है? तो लोकप्रिय क्या होता है? लोक में प्रिय, लोक में प्रिय में आ रहा है किसकी? में आपकी अधिकरण कारक की अधि अधिकरण कारक की विभक्ति है और अधिकरण कारक की बात हो रही है तो सीधे आपको पता होना चाहिए कि अधिकरण तत्पुरुष समास है, तत्पुरुष समास का उदाहरण है। हंसपद किस विराम, हंसपद किस विराम का एक और नाम है? तो हंसपद क्या होता है? हंस त्रुटि भी कह देते हैं, त्रुटि विराम भी कह देते हैं। तो कोई चीज छूट जाती है तो ऐसे निशान लगा करके हंस त्रुटि का या हंस पद का एक चिन्ह है, तो इसका मतलब क्या होता है? त्रुटि विराम इसका एक अन्य नाम है। अगला, नीम हकीम खतराए जान, तो अल्प ज्ञान हानिकारक होता है, कम जानकारी नुकसानदेह होती है। जब विभाव अनुभाव तथा संचारी भाव के संयोग से रति नामक स्थान भाव उत्पन्न होता है तो वहां पर होता है। तो रति किसका होता है? रति प्रेम होता है, और प्रेम और रति किसके स्थायी भाव है? श्रृंगार रस के स्थायी भाव है। श्रृंगार रस को रसराज या रसपति कहा जाता है। क्या कहते हैं? रसराज या रसपति कहा जाता है। अगला, छंद को पढ़ते समय जो ठहराव, ठहराव को क्या कहते हैं हिंदी में? विराम। और विराम क्या होता है? यति आपका होता है, यति, है ना, ये आपको ध्यान रखना चाहिए, उस स्थिति को यति कहते हैं। अगला, तू रूप है किरण में, सौंदर्य है सुमन में, तू प्राण है पवन में, विस्तार है गगन में, उपर्युक्त में कौन सा अलंकार है? तो रूपक नहीं है, उपमा नहीं है, उल्लेख अलंकार है। उल्लेख अलंकार में क्या होता है? जब किसी वस्तु का, है ना, बहुत अलग अलग तरीके से क्या किया जाता है, उसको डिस्क्राइब किया जाता है, उसको बताया जाता है, तो वहां पर उल्लेख अलंकार होता है। अगला प्रश्न है, वर्ष 2015 का साहित्य अकादमी पुरस्कार किसे दिया गया? तो वर्ष 2015 का साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया था आपके रमेश चंद्र शाह को। किनको? रमेश चंद्र शाह को। और इनका उपन्यास था विनायक। ये पॉइंट आप ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न, साहित्य अकादमी पुरस्कार किस भाषा में प्रदान नहीं किया जाता? तो पहले आपको पता होना चाहिए साहित्य अकादमी पुरस्कार 24 भारतीय भाषाओं में दिया, 24 भाषाओं में दिया जाता है, जिसमें आठवीं अनुसूची की 22 भारतीय भाषाएं, एक आपकी अंग्रेजी और एक आपकी राजस्थानी। कौन सी? आपकी राजस्थानी, इनमें दिया जाता है, भोजपुरी में नहीं दिया जाता। अगला प्रश्न हमारा उनतीसवां, ज्ञानपीठ पुरस्कार की स्थापना या शुरुआत कब हुई थी? तो ज्ञानपीठ पुरस्कार की स्थापना 1961 में रमा जैन के द्वारा ये शुरू हुई थी आपकी। अगला प्रश्न है, हिंदी भाषा में पहला ज्ञानपीठ पुरस्कार कब मिला था? तो हिंदी भाषा में पहला ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था सन 1968 में, और किनको मिला था? सुमित्रा नंदन पंत जी को। किसके लिए? कला और बूढ़ा चांद के लिए। किसके लिए? कला और बूढ़ा चांद, कला और बूढ़ा चांद के लिए मिला था। ठीक, अगला, बिहारी पुरस्कार किस संस्था द्वारा प्रदान किया जाता है? तो बिहारी पुरस्कार आपके के के बिड़ला फाउंडेशन द्वारा दिया जाता है। बिहारी पुरस्कार किस प्रदेश के लेखकों को प्रदान किया जाता है? तो केवल राजस्थान के लोगों को बिहारी पुरस्कार दिया जाता है। अगला प्रश्न है, यह है मुंह और मसूर की दाल, यानी कि एक मुहावरा, एक लोकोक्ति है जिसका मतलब है अपनी औकात से बढ़कर होना या करना। ठीक है, अपनी औकात से बढ़कर होना या करना, ये इसका मतलब है। अगला है, ठीक ठीक न्याय हो जाना के लिए उचित लोकोक्ति है, तो दूध का दूध पानी का पानी, ठीक ठाक ठीक ठीक न्याय हो जाने के लिए अर्थ है। दही बड़ा में कौन सा समास है? तो दही में भीगा, है ना, ऐसे लिख सकते हैं, दही में भीगा वड़ा या दही में पड़ा हुआ बड़ा, तो में है तो में में अधिकरण तत्पुरुष हो जाएगा, तत्पुरुष समास आपका आ जाएगा। अगला मोस्ट इंपोर्टेंट चक्रपाणि दर्शनार्थ, आपको ऐसे ही याद कर लेना है। पद में मान्य समास कौन सा है? अव्ययी भाव समास है, पेपर के लिए इंपॉर्टेंट है, ध्यान कर लेना है। अगला, निम्नलिखित शब्दों में से वर्तनी की दृष्टि से कौन सा शब्द अशुद्ध है? तो पुष्पांजलि सही है। निरापराध, निरापराध नहीं होता, निरपराध होता है, निरपराध, निरपराध होता है, ये हमारा गलत है। भास्कर सही है। और उज्ज्वल है ना, उज्ज्वल इसने मुझे लगता है टाइपिस्ट ने ये भी मतलब कोई सा इसमें से गलत लिखा है, है ना। मैं मैंने जहाँ तक प्रश्न देखा था ये, तो इसमें आपका आंसर था उज्ज्वल भी गलत लिखा है, क्योंकि उज्ज्वल में दोनों ज आपके आधे होते हैं, ये बात आपको ध्यान रखनी है। तो इस क्वेश्चन को आप देख सकते हैं, उत्तर इसका निरापराध है। अगला, मृषण, मृषण क्या होता है आपको समझना होगा। मृषण का मतलब होता है आपका चिकना, है ना, चिकना, कोमल, तो इसका उल्टा क्या हो जाएगा? रुक्ष आपका हो जाएगा। अगला, इनमें से हिरण्य का पर्यायवाची कौन सा है? इनमें से हिरण्य, तो हिरण्य कहते हैं मेरे भाई सोने को, है ना, सोने को हिरण्य कहते हैं। तो इसमें से आ, कौन सा आपका हिरण्य का पर्यायवाची है? तो इसने गड़बड़ कर रखी है टाइपिस्ट ने, इसमें आप ध्यान रख लीजिए, इसमें कंचन था पहले वाले ऑप्शन में, क्या था? कंचन, जो मैंने क्वेश्चन दिए थे उसको करेंगे कांस्टेबल के बाद, इनको जैसे जय जय सिया राम करेंगे समझाएंगे। तो कंचन है, ये बात आपको ध्यान रखना चाहिए। पाषाण उपल पहानी तो अलग है। और अगला चालीसवां क्वेश्चन है, मंत्रकारी शब्द का तद्भव रूप है। तो मंत्रकारी आपका तत्सम है और आपका तद्भव रूप आपका मदारी हो जाएगा। तो आ, मेरे हिसाब से आ, करीब करीब कितनी मिनट हुई हैं, चौदह मिनट के आसपास आपका समय हुआ है, चौदह पंद्रह मिनट। तो पंद्रह मिनट में हमने चालीस क्वेश्चन कर लिए। उम्मीद करता हूँ ज़्यादा समय ख़राब नहीं करते। आप पढ़ो, अब थोड़ी देर में यूपीजी की वीडियो ला रहा हूँ। अच्छी लगी है वीडियो तो सब्सक्राइब ज़रूर करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना। इसी अच्छी बात के साथ आप देख रहे थे राम जी की पाठशाला। मैं हूँ राम भारद्वाज। जय हिंद, जय भारत।